आज हम लोग बनाएंगे masoor Pulao. सुनकर थोड़ा सा अटपटा लग रहा होगा, लेकिन कोई अटपटा नहीं है। ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी बनती है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। चलिए शुरू करते हैं आज की मज़ेदार recipe. masoor Pulao बनाने के लिए सबसे पहले हम लोग ये मसूर लिए हैं, आ, मसूर बोल सकते हैं, तो ये मसूर के दाने बोल सकते हैं या फिर मसूर बोल सकते हैं। तो ये मैंने ली हूँ। इन्हें दो घंटा पहले मैंने गर्म पानी डालकर अच्छी तरह से भिगो दी थी। तो मैंने हाफ प्लेट के करीब मसूर ली थी। उसके बाद में इसमें ही हम लोग चावल लिए हैं। तो चावल कितना लिए हैं, एक प्लेट के करीब मैंने चावल ली हूँ, एक आलू ली हूँ बारीक कटी हुई, टमाटर लिए हैं इसी में, इसी में हरी मिर्ची और तेज़पत्ता और इसी में थोड़ा सा कद्दूकस किया हुआ अदरक है। आप चाहे तो अदरक को स्किप भी कर सकते हैं। सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, एक गैस में पैन रखेंगे, पैन को अच्छी तरह से गर्म कर ले। गर्म पैन में तेल डालना है और तेल को भी ना अच्छी तरह से गर्म कर ले। गर्म तेल में इसमें ही राई डालना है, इसमें ही हम लोग डालेंगे जीरा, हाफ हाफ टेबल स्पून के करीब डालें। इसमें ही तेज़ पत्ता डालेंगे, इसमें ही जो हरी मिर्ची है ना हम लोग रखे थे, तो ये हरी मिर्ची एक है बारीक मतलब बड़ी कटी हुई है, तो ये हरी मिर्ची को डालें, इसमें अदरक को डालें और सभी को अच्छी तरह से भून लेना है। देखिए इस तरह से भूनना है। तो हमारे सभी चीज़ें भून कर हो गया है। उसके बाद में हम लोग इसमें आलू डालेंगे, जो हम लोग कट करके रखे थे वो आलू को डालें। इसमें ही मसूर को डालेंगे, मसूर बोल सकते हैं, मैं मसूर बोल रही हूँ, तो मसूर को डालें और सभी को अच्छी तरह से मिक्स करते हुए कम से कम एक से दो मिनट पका लेना है। एक से दो मिनट हो गया है। उसके बाद में इसमें ही ये टमाटर डालें। आप चाहे तो टमाटर को स्किप भी कर सकते हैं। तो ये टमाटर को डालें और सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर ले। देखिए इस तरह से मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद में इसमें ही हम लोग डालेंगे चावल। चावल डालें और इनको फिर से अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। देखिए इस तरह से मिक्स करना है। चावल को कम से कम एक मिनट अच्छी तरह से पका लें। तो ये एक मिनट हो गया है। उसके बाद में हम लोग पानी डालेंगे। तो पानी कितना डालें, जितना चावल है उससे डबल पानी डालना है। प्लस इसमें मसूर भी है, तो मसूर को भी तो पकने के लिए पानी लगेगा ना। तो हाफ प्लेट में फिर से पानी डाल रही हूँ। तो ऐसे ही कितना हो गया है, टू एंड हाफ पानी हो गया है प्लेट। तो इस तरह से पानी की क्वांटिटी आप याद रखें तो आपके जो masoor Pulao है वो अच्छी तरह से बनेंगे। पानी को डालें और सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर लें। उसके बाद में इसमें ही हम लोग डालेंगे स्वादानुसार नमक और नमक डालने के बाद में भी फिर से अच्छी तरह से मिक्स कर लें। उसके बाद में इन्हें ढक कर कम से कम दो से तीन मिनट अच्छी तरह से पका लें। दो से तीन मिनट के बाद में चेक कर लें आपके जो चावल है वो पके हैं या नहीं। तो हमारे चावल पके नहीं हैं, फिर से हम लोग तीन से चार मिनट इन्हें अच्छी तरह से ढक कर पका लेंगे। तो इस समय क्या करें, लो मीडियम गैस में पकाएं। तो तीन से चार मिनट हो गया है। आप देख सकते हैं हमारी जो Pulao है कितनी अच्छी तरह से बन गई है। उसके बाद में क्या करेंगे, हम इनको गर्मा गर्म ही खाने के लिए सर्व करेंगे। खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो इस तरह से ये Pulao को बनाएं। ये Pulao को आप रायता के साथ में सर्व कर सकते हैं खाने के लिए, या फिर कोई चटनी के साथ में सर्व कर सकते हैं, या दाल के साथ में सर्व कर सकते हैं, या फिर इन्हें ऐसे ही खाने के लिए सर्व कर सकते हैं। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी है। तो इस तरह से masoor Pulao बनाए, खाएँ। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।